गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, जो टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें से एक नया क्वेश्चन पक्का आता है। तो आपने यदि हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकें और आप हमारे वीडियोज़ देख पाएँ। तो देखिएगा, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे भारत रोम संबंध कैसे थे। तो चलिए पढ़ते हैं। भारत तथा पश्चिमी पाश्चात्य विश्व के बीच संपर्क के प्राचीनतम संदर्भ मिलते हैं। तथापि इस बात के स्पष्ट प्रमाण हैं कि भारत का पाश्चात्य जगत, विशेषकर रोम के साथ घनिष्ठ व्यापारिक वाणिज्यिक संबंध ईस्वी सन के प्रारंभ के लगभग आरंभ हुआ था। पाम्पेई नगर की खुदाई में भारतीय शैली में निर्मित हाथी दांत की बनी यक्षिणी की एक मूर्ति मिली है, जिसका काल ईसा पूर्व दूसरी सदी माना जाता है। उपलब्ध साहित्यिक एवं पुरातात्विक प्रमाणों से पता चलता है कि आगस्टन काल ईसा पूर्व सत्ताईस से चौदह में उत्तर पश्चिम तथा भारतीय उपमहाद्वीप के प्रायद्वीपीय क्षेत्रों दोनों के साथ रोम का व्यापारिक संबंध विकसित हो गया था। यह आर्थिक गतिविधियां ईसा की प्रथम दो शताब्दियों तक तेज हो गई तथा आगामी सदियों में भी कुछ कम मात्रा में चलती रही, जबकि शक, पहलव, कुषाणों के अधीन उत्तर भारत का व्यापार स्थल मार्ग से होता था तथा वाणिज्य मुख्यतः परिवहन व्यापार जैसा था। तो देखिएगा, शक, पहलव, कुषाण इन सब के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। आप पहले वाले वीडियोस को देखिएगा, समझिएगा इनको। भारत के दक्षिणी क्षेत्रों तथा रोम के बीच व्यापार सीमांत प्रकृति का था। इस व्यापार में रोमन प्रजा तथा भारतीय व्यापारियों दोनों ने गहरी अभिरुचि ली तथा उन्हें अपने शासकों से भी सहायता प्राप्त हुई, क्योंकि उन्हें भी इससे प्रभुत लाभ मिलता था। <coughs> सॉरी। पेरीप्लस, प्लिनी के विवरण आदि से पता चलता है कि भारत के व्यापारी तथा नाविक अफ्रीका तथा अरबियन समुद्र तट पर उपस्थित रहते थे। वर्मिंगटन क्लासिकल विवरण के आधार पर चार ऐसे दूत मंडलों का उल्लेख करता है जो भारत के विभिन्न भागों, उत्तर पश्चिम भड़ोच जो काठियावाड़ का क्षेत्र था तथा दक्षिण के चेर और पाण्ड्य राज्यों से आगस्टन के शासनकाल में रोम गए थे। मार्क अंतोजी से जस्टिनियन ईसा पूर्व तीस से पाँच सौ पचास तक भारत रोम संबंध सर्वाधिक महत्वपूर्ण रहा। ट्रेजन के विषय में एक प्रसंग मिलता है जिसके अनुसार 116 ईस्वी में भारत की ओर जाने वाले एक जहाज को देखकर उसने यह इच्छा व्यक्त करते हुए कहा था, यदि मैं युवा होता तो अभी इस पर कूद कर बैठ जाता।
दक्षिण भारत में प्राप्त सिक्कों का अध्ययन करने के बाद सेवेल का निष्कर्ष है कि इस व्यापार का चरमोत्कर्ष आगस्टन काल में हुआ था तथा नीरो के समय जो पैंसठ ईस्वी में तक ये बना रहा। इसी समय भारत से विलासिता सामग्री बहुत अधिक भेजी गई, किंतु वर्मिंगटन ने इससे असहमति प्रकट करते हुए लिखा है कि इसका कोई प्रमाण नहीं है कि व्यापार में गिरावट आई, अपितु इसके प्रमाण हैं कि नीरो के व्यापार की भी, नीरो के बाद भी व्यापार अबाध गति से चलता रहा। पता चलता है कि अगस्टन ने एक दूत मंडल का स्वागत टरको जो स्पेन में में ईसा पूर्व छब्बीस पच्चीस तथा दूसरे का समोस में ईसा पूर्व इक्कीस में किया था। स्ट्रेबो लिखता है कि किसी भारतीय शासक ने आगस्टन के दरबार में अपना दूत मंडल भेजा था। इस शासक की पहचान पोरस से की जाती है। मार्ग की कठिनाइयों के कारण मात्र तीन व्यक्ति ही वहां पहुंच सके। वे अपने साथ एक भुजाहीन व्यक्ति सांप कछुआ ले गए थे। सुदूर दक्षिण के पाण्ड्य शासकों ने भी ऑगस्टस के दरबार में अपने दूत भेजे थे। ऑगस्टस के बाद भी भारतीय दूत मंडलों का रोम जाना बना रहा। टर्जन 107 ईस्वी में तथा हेडियन 117 से 118 ईस्वी ने भी भारतीय दूतमंडलों का स्वागत किया। स्पष्टतः ये दूतमंडल वाणिज्यिक प्रकृति के थे, जिनका उद्देश्य रोमन व्यापारियों को सुविधा प्रदान करना था। इससे पता चलता है कि भारत के लोग रोम के साथ बढ़ते हुए व्यापार में स्थायी रुचि रखते थे, रखने लगे थे, क्योंकि यह उनके लिए लाभकारी था। प्रथम शताब्दी लगभग 45 ईस्वी में एक यू, यूनानी नाविक हिप्पोलस ने भारतीयों को अरब सागर में चलने वाली मानसूनी हवाओं के विषय में जानकारी दी थी। इस खोज ने भारत रोम व्यापार के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। गहरे समुद्र में यात्रा करना संभव हुआ तथा भारतीय व्यापारी अरब सागर होकर पश्चिमी एशिया के बंदरगाह पर पहुंचने लगे। बताया गया है कि हिप्पोलस की इस खोज के पूर्व जहां मिस्र के नगरों से पूर्व की ओर समय की बचत हुई तो दूसरी ओर समुद्री डाकुओं से भी छुटकारा मिला, जो पहले तटवर्ती जहाज़ों को लूटा करते थे। भारत रोम व्यापार का दबाव प्रधानतः दक्षिण तथा प्रायद्वीपीय क्षेत्रों पर ही था। पेरीप्लस से हमें पश्चिमी तथा पूर्वी समुद्र तट पर स्थित बंदरगाहों एवं बाजारों के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है तथा आयात निर्यात की वस्तुओं की भी सूचना दी गई है। स्पष्ट होता है कि संपूर्ण दक्कन तथा तमिल देश इसमें शामिल था। पश्चिमी तट के बंदरगाह है बेरीगाजा जो भड़ोच में है, सोपारा, कल्याण, मुजिरिसी, नेसिंडा, नेल्सिन्डा तथा पूर्वी तट के बंदरगाह एवं मंडियां आदि थे।
भारत रोम व्यापार का संतुलन हमेशा भारत के पक्ष में रहा। चूँकि रोम साम्राज्य भारतीय माल के बराबर माल नहीं दे पाता था, अतः बदले में उसे दुर्लभ सोने तथा चांदी के सिक्के देने पड़ते थे। प्लिनी लिखता है कि भारतीय माल रोम के बाजारों में अपनी मूल लागत के सौ गुने दाम पर रोम सौ गुने दाम पर बिकते थे। वह भारत को बहुमूल्य पत्थरों एवं रत्नों का प्रमुख उत्पादक बताता है। उनके अनुसार रोम प्रतिवर्ष भारत में विलासिता सामग्रियाँ खरीदने में दस करोड़ सेस्टर्स व्यय करता था। अपने देशवासियों की इस अपव्ययिता के लिए वह निंदा करता है। भारत के वस्त्र, प्रसाधन सामग्री, आभूषण आदि की रोम के बाजार में भारी खपत थी। रोम की नारियाँ अब भारतीय वस्त्रों एवं प्रसाधन सामग्रियों की बड़ी शौकीन थी। भारतीय वस्त्रों एवं प्रसाधनों से सुसज्जित ये वे युवा वर्ग के आकर्षण का केंद्र बनी तथा रोमन युवक विलासिता में निमग्न हो गए। चिन्सु इतिवृत्तियों से भी इसकी पुष्टि होती है, जहाँ बताया गया है कि रोम साम्राज्य से व्यापार में पार्थियनों तथा भारतीयों को सौ गुना लाभ होता था। जायोन क्राइस्टोन भारतीयों की गणना उन लोगों में करता है जो रोमनों जो रोमनों की मूर्खता के कारण उनसे कर प्राप्त करते थे तथा रोमनों की गणना उन लोगों में करता है जो अपनी विलासी इच्छाओं की पूर्ति के लिए जानबूझकर ऐसे दूरस्थ भूमि एवं समुद्र के लोगों के पास धन भेजते हैं जो आसानी से उनकी भूमि पर कदम नहीं रख सकते। यह वस्तुतः एक अनैतिक एवं निर्लज कार्य है। रोमन शासक टाइबेरियस ने इस प्रकार धन के बहिर्गमन पर अप्रसन्नता व्यक्त करते हुए सीनेट में शिकायत दर्ज कराई थी। पेरिप्लस से भी पता चलता है कि भारत से मसाले, मोती, मलमल, हाथीदांत की वस्तुएँ, औषधियाँ, चंदन, इत्र आदि बहुतायत से रोम पहुँचते थे तथा बदले में रोम का सोना भारत आता था। पेरिप्लस के अनुसार शायद ही कोई वर्ष ऐसा हो जब भारतीय व्यापारी रोम से कम से कम साढ़े पाँच करोड़ सेस्टन सेस सेस्टर्स सेस्टर्स न प्राप्त करते हों। पेरिप्लस में भी बेरीगाजा, मुजिरिस तथा नेल्सिन्डा के बंदरगाहों पर आयातित होने वाले बड़ी मात्रा में रोम स्वर्ण तथा रजत सिक्कों का विवरण मिलता है। यह स्थिति ईसा की प्रथम दो शताब्दियों में विद्यमान रही। उत्तरी भारत के रोम का व्यापार अपेक्षाकृत अप्रत्यक्ष था। तक्षशिला अधिकांशतः भिन्न भिन्न भागों से आने वाले माल का संग्रह स्थल था। रेशम मध्य एशिया होते हुए चीन से आता था। पार्थिया तथा रोम के संघर्ष के कारण वह चीनी माल को सीधे रास्ते रोम तक नहीं जाने देता था। चीन तथा रोम के बीच विलासिता सामग्रियों के व्यापार में भारतीय व्यापारी मध्यस्थता करने लगे।
जो एक लाभ का सौदा था। चीन को रोमन साम्राज्य के पश्चिमी प्रांतों को जोड़ने वाला मार्ग मध्य एशिया से ही गुजरता था। इसे सिल्क मार्ग भी कहा जाता था, क्योंकि चीन से होने वाले रेशम का समस्त व्यापार अधिकतर इसी मार्ग से होता था। कुषाणों के इस क्षेत्र पर आधिपत्य जमा कर, जमा लेने के कारण ही संभव हो सका था। गांधार तथा तक्षशिला के बाजारों में रोमन साम्राज्य के माल की काफ़ी खपत थी, लेकिन रोमन व्यापारियों को बदले में देने के लिए यहाँ बहुत कम माल होता था। अतः संभवतः यहाँ के व्यापारियों ने कुषाण शासकों से समान मूल्य एवं मान के सिक्के निर्गत करने के लिए प्रार्थना की होगी, जिससे विनिमय संबंधी बाधा दूर की जा सके। कुषाणों ने यह मांग पूरी कर दी क्योंकि उनके स्वर्ण सिक्के रोमन व्यापारियों को आसानी से मान्य हो गए। तमिल क्षेत्र में काली मिर्च, हाथीदांत, मोती, मलमल, रेशम आदि का प्रचुर उत्पादन होता था तथा इन वस्तुओं की रोम में बड़ी मांग थी। क्योंकि इसके बदले में देने के लिए रोमनों के पास कोई उत्पाद नहीं था, अतः वे सिक्कों के रूप में स्वर्ण का निर्यात करते थे। 1775 ईस्वी से अब तक रोमन स्वर्ण रजत सिक्कों की अड़सठ निधियाँ तमिल क्षेत्र से प्राप्त हो चुकी हैं। केवल महाराष्ट्र, आंध्र, कर्नाटक तक के दक्षिणी क्षेत्र से अपितु उत्तर में विदर्भ तक के क्षेत्र से भी रोमन सिक्के मिले हैं। इनकी सौराष्ट्र क्षेत्र में काफ़ी मांग थी, जहां से रोम के साथ नियमित वाणिज्य संपर्क था। वर्मिंगटन का विचार है कि दक्षिण में प्राप्त रोमन सिक्के उस विशाल मात्रा के छोटे भाग का प्रतिनिधित्व करते हैं जो भारतीय व्यापारी अपने माल के बदले रोमनों से प्राप्त करते थे। स्वर्ण सिक्के विदेशी व्यापार में तथा चांदी के सिक्के छोटी लेन देन में प्रयुक्त होते थे। रोमन जानबूझकर अपनी मुद्रा का निर्यात करते थे ताकि भारत में वाणिज्यिक मुद्रा की कमी को पूरा करने के लिए रोमन मुद्रा का निर्माण किया जा सके। सातवाहन राजाओं गौतमीपुत्र, यज्ञश्री आदि के शिष्य से कुछ शिष्य से कुछ सिक्कों पर दो मस्तूलों वाले जहाजी बेड़े का चित्रण मिलता है। तो देखिए सातवाहन राजाओं में गौतमीपुत्र, सातकर्णी, यज्ञश्री इन सब के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, वहाँ पर आप इनके वीडियोस देखिएगा। यह सघन भारतीय रोमन व्यापार का सूचक है, जिसमें सातवाहनों के अधीन क्षेत्रों की भूमिका महत्वपूर्ण होती थी। रोमन सिक्कों पर भी जहाज का अंकन मिलता है। संगम साहित्य से भी भारत रोम के बीच घनिष्ठ वाणिज्यिक संपर्क सूचित होता है।
तमिल देश के प्रसिद्ध बंदरगाहों पुहार, कोरकई, सालियूर, बन्नर बंदर आदि का उल्लेख मिलता है। देखिएगा कई बार एग्जाम में इन बंदरगाहों के बारे में पूछ लेते हैं, तो ये आप अच्छे से देख लीजिएगा। जहां रोमन व्यापारियों के गोदाम एवं कार्यालय थे। कोरकई मोती खोजने का प्रमुख पतन था। मुसीरी, पुहार, तोंडी आदि में यवन व्यापारियों की बस्तियां थी। पता चलता है कि वे अपने जहाजों में सोना भरकर मुसीरी बंदरगाह पर उतरते थे तथा उसके बदले में काली मिर्च तथा समुद्री रत्न ले जाते थे। साहित्यिक विवरण की पुष्टि पुरातात्विक प्रमाणों से भी हो जाती है। सुदूर दक्षिण के कई स्थानों से रोमन सम्राटों ऑगस्टन, नीरो, टाइबेरियस आदि के स्वर्ण सिक्के मिले हैं। कोरोमंडल समुद्र तट पर पांडिचेरी के पास अरिकामेडु पुरास्थल की खुदाई से भारत रोम संबंधों पर महत्वपूर्ण प्रकाश पड़ता है। यहाँ एक विशाल रोमन बस्ती का पता चलता है जो व्यापारिक केंद्र थी तथा इसी के पास एक बंदरगाह भी था। ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी से ईसा की दूसरी शताब्दी के प्रारंभ तक इसका उपयोग होता रहा। यहाँ से सबसे बड़ा माल गोदाम, दो छोटे छोटे जलकुंड, रंगाई के होज, रोमन दीप के टुकड़े, कांच के कटोरे, मनके, रत्न तथा बर्तन पाए गए हैं। इन मनके के ऊपर, इन मनकों के ऊपर ऑगस्टस, ऑगस्टन का चित्र बना हुआ है। इनसे सूचित होता है कि यहाँ एक प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र था जहाँ देश के विभिन्न भागों से व्यापारिक वस्तुएं एकत्रित की जाती थी तथा फिर उन्हें रोम भेजा जाता था। मनके के निर्माण का यहाँ कारखाना भी था। यहाँ मलमल तथा अन्य वस्तुओं का निर्माण संभवतः रोमन लोगों की पसंद के अनुसार किया जाता था, जो जहाज़ों में भरकर रोम भेजा जाता था। उत्तरी पश्चिमी भारत में स्थित तक्षशिला से भी रोमन उत्पत्ति की कई वस्तुएं मनके, रत्न, धातु के बर्तन, कांच के कटोरे, धूपदानी आदि मिलती हैं। ऐसा लगता है कि तक्षशिला स्थल मार्ग से रोम आने जाने वाले व्यापारियों का प्रमुख स्थल था। सेवेल के मतानुसार भारत तथा रोम का यह व्यापारिक संबंध पहली शताब्दी ईस्वी से तीसरी शताब्दी ईस्वी तक अपने विकास की पराकाष्ठा पर था। कुछ विद्वानों की मान्यता है कि कुषाण राजवंश के पतनोपरांत भारत रोम व्यापार संबंधों में गिरावट आई। प्रमाण स्वरूप मंदसौर लेख जो पांचवी शताब्दी का है के उस संदर्भ की चर्चा की जाती है जिसके अनुसार रेशम का व्यापार करने वाले बुनकरों की श्रेणी जो पटवाई सती थी, ने लाट प्रदेश से दशपुर में प्रव्रजन किया था। एस के मैती का विचार है कि इससे लगता है कि रोम के साथ स्थल मार्ग से भी व्यापार होता था तथा यह चौथी शताब्दी में इतना विकसित हुआ कि सिल्क जो आर्लियन के काल एक सौ इकसठ से 180 ईस्वी में सोने से तोलकर बेचा जाता था तथा धनी और कुलीन वर्ग की विलासिता की वस्तु था, वह जूलियन के काल तीन सौ इकसठ से तीन सौ तिरसठ ईस्वी में इतना सस्ता हो गया कि सामान्य मनुष्य भी उसे खरीद सकता था। अतः ये नहीं कहा जा सकता कि गुप्त युग में भारत रोम व्यापार पतनोन्मुख रहा। रोमन इतिहास से पता चलता है कि 408 ईस्वी में हूण आक्रांता एलरिक ने फिरौती के रूप में तीन हजार पौंड गोल मिर्च तथा चार हजार थान रेशमी वस्त्र रोमन नरेश ले लिया था। इससे सूचित होता है कि पांचवी शताब्दी में भी रोम में भारतीय माल की प्रचुरता बनी हुई थी। रोम के पतन के बाद उसका स्थान कॉन्स्टेंटिनोपल अथवा बेजेंटियम ने ग्रहण किया। कॉन्स्टेंटाइन महान ने 330 ईस्वी में उसे अपने शासन का केंद्र बनाया। इस समय से भारत रोम संबंध और प्रगाढ़ हुए। चिकित्सा प्रबंधों में पता चलता है कि वहाँ के बाजारों में सभी प्रकार के भारतीय मसाले प्रचुरता में प्राप्त थे। जस्टिनियन लॉ डाइजेस्ट में आयातित वस्तुओं की जो सूची मिलती है उनमें अधिकतर भारतीय मूल की हैं। भारत के विभिन्न भागों से प्राप्त बेजेंटियम सिक्के जो भी दोनों देशों के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की गवाही देते हैं। अतः साहित्यिक तथा पुरातात्विक दोनों प्रमाणों से सूचित होता है कि भारत तथा रोम के बीच संबंध ईसा की प्रारंभिक शती से प्रारंभ होकर पांचवी शती तक निरंतर बना रहा। व्यापार की दो सबसे महत्वपूर्ण सामग्रियां थी रेशमी वस्त्र तथा गरम मसाला। इसके साथ साथ मोती, शंख, चंदन, इत्र, हाथीदांत की वस्तुएं, जटामासी, जवाहरात आदि का भी रोमवासी बाहर से आयात करते थे। इनके बदले में भारत पहुंचने वाली रोमन सामग्रियां थी रत्न, मनके, मदिरा पात्र जिनको एम्फोरे कहा जाता था, ओपदार, अरेटाइन, मृदभांड और आपका दीप, कांच की वस्तुएं, स्वर्ण रजत सिक्के, कांसे के बर्तन एवं मूर्तियां आदि। व्यापार संतुलन भारत के पक्ष में था। भारतीय वस्तुओं के बदले रोमन व्यापार का आर्थिक प्रभाव सुस्पष्ट था, किंतु उत्तर में रोम यूनानी विचारों तथा कला कौशल का प्रभाव ही अधिक देखने को मिलता है। पण्य वस्तुओं के विनिमय के फलस्वरूप विचारों तथा कला कौशल का प्रभाव हुआ तथा दोनों ओर से अधिकांशतः तकनीकी शब्दों का आदान प्रदान इस विनिमय का प्रत्यक्ष परिणाम था। भारतीय लोक कथाएं तथा आख्यायिकाएं पश्चिम की ओर गई तथा उन्हें यूरोपियन साहित्य में स्थान दिया।
सॉरी। क्लासिकल लेखकों स्ट्रेबो, एरियन, प्लिनी आदि ने भारत के विषय में काफ़ी लिखा। सर्वाधिक प्रत्यक्ष एवं दर्शनीय प्रभाव कला के क्षेत्र में पड़ा, जबकि पश्चिमोत्तर भारत में गंधार शैली का विकास हो गया। इस पर यवन रोमीय अर्थात ग्रीको रोमन शैली का स्पष्ट प्रभाव था। धर्म के क्षेत्र में भारत तथा रोम की कुछ विचारधाराओं में समानता दिखाई देती है। रोम के देवता जुपिटर तथा भारत तथा भारतीय देवता धोस के निकट हैं। रोमन दार्शनिक सिसरो पर भारतीय दर्शन का प्रभाव दिखाई देता है। कुछ विद्वानों की मान्यता है कि ईसाई धर्म में समानता, भाईचारा, दया आदि का आदि का जो भाव दिखाई देता है वह भारतीय बौद्ध धर्म का ही प्रभाव है। बौद्ध संघ के गठन के आधार पर ईसाई चर्च का गठन हुआ। इसी प्रकार बौद्ध चैत्य गृहों का आकार ईसाई गिरजाघरों से बहुत कुछ मिलता है, जिसमें नेव, मंडप, आयल, प्रदक्षिणापथ तथा एप्स गर्भगृह होते हैं। भारतीय भाषा के विभिन्न शब्द भी रोम की भाषा में मिलते हैं, जैसे भारतीय शर्करा एवं कर्पूर के लिए रोम में सकरूम तथा कैसर शब्द प्रचलित थे। इसी प्रकार भारतीय ज्योतिष का रोमन सिद्धांत रोम विचारों से ही प्रभावित लगता है। रोमन राजाओं के अनुकरण पर भारतीय कुषाण राजाओं ने भी मृत शासकों की स्मृति में मंदिर तथा मूर्तियाँ, जिन्हें देवकुल भी कहा जाता था, बनवाने की प्रथा का प्रारंभ किया था। गुप्त राजाओं ने अपने सिक्कों की तोल रोमन डे डेनेरियस नामक स्वर्ण मुद्राओं के आधार पर निर्धारित किया। कुछ विद्वान भारतीय स्वर्ण मुद्रा दिनार की उत्पत्ति रोमन डेनेरियस से ही मानते हैं। गुप्त युग में भी भारत का व्यापार पश्चिमी जगत के साथ अबाध गति से चलता रहा। कुमार स्वामी के अनुसार यह काल पोत निर्माण के लिए सर्वाधिक उल्लेखनीय है। इस काल के कुछ जहाज़ों में एक साथ 500 व्यक्ति यात्रा कर सकते थे। इस समय जल तथा थल दोनों ही मार्गों से पश्चिमी देशों के साथ व्यापार होता था। भारत से जहाज़ फारस तथा अरब के समुद्र तट से होते हुए लाल सागर तथा वहाँ से रोम को जाते थे। रोम के अलावा यूनान, मिस्र तथा पश्चिमी एशिया, ईरान आदि के साथ भी भारत का व्यापारिक संबंध था। पश्चिमी समुद्र तट पर स्थित भृगुकच्छ इस समय भी प्रसिद्ध बंदरगाह था, जहाँ से भारतीय व्यापारी जहाज़ों में माल लाद कर पश्चिमी देशों को ले जाते थे। हाथीदांत, गोमेद, लाल मलमल, मोटा वस्त्र, रेशम, सूत, लंबी पीपल आदि वस्तुएँ पश्चिमी बंदरगाहों से विदेशों को जाती थी। वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि उत्तर पश्चिम में कपिशा एक प्रमुख व्यापारी केंद्र था। ठीक है, यहाँ भारत के विभिन्न भागों से वस्तुएँ आती थी तथा उन्हें ईरान के मार्ग से यूरोप तक ले जाया जाता था।
एस के मैती तथा आर एस शर्मा जैसे कुछ विद्वानों का विचार है कि गुप्तकाल में भारत तथा रोम के बीच व्यापारिक संबंधों में गिरावट आई और इस प्रकार यह काल आर्थिक दृष्टि से पतन का काल रहा। हर्ष काल जो सातवीं शताब्दी का है, को विद्वानों ने आर्थिक दृष्टि से पतन का काल निरूपित किया है। वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि इस समय तक कई नगर तथा शहर वीरान हो चुके थे। इस काल में मुद्राओं तथा मुहरों का घोर अभाव था। इससे सिद्ध होता है कि यह व्यापार वाणिज्य के पतन का काल था तथा समाज उत्तरोत्तर कृषि मूलक होता जा रहा था। पूर्व मध्यकाल जो 650 से 1200 ईस्वी में है, में भी भारतीय मालवाहक जहाज़ अरब, फारस, मिस्र आदि देशों को जाया करते थे। हेमचंद्र के अनुसार अरब से भारत में घोड़े मंगवाए जाते थे। पर्सिया से रंग भारत को आया था। ठीक है। इब्न खुर्दवा के विवरण से पता चलता है कि चंदन, कपूर, लौंग, जायफल, कबाब, नारियल, मखमली कपड़े, हाथीदांत, मोती, बिल्लोर, काली मिर्च, शीशा, बाँस आदि से इराक तथा अरब के देशों को जाते थे। किंतु ऐसा प्रतीत होता है कि इस युग में अलावा उत्पादन के अभाव ने दूरवर्ती देशों के साथ व्यापार को प्रभावित किया तथा यह सीमित हो गया। राजपूत काल में सामंतों के छोटे छोटे राज्य स्थापित हुए जो अपनी शक्ति और प्रभाव बढ़ाने के लिए परस्पर संघर्ष में उलझ गए। सामंतों ने व्यापार वाणिज्य को हतोत्साहित किया तथा आत्मनिर्भर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन दिया। निरंतर युद्धों के कारण भी व्यापार की प्रगति में बाधा पहुँची। विद्वानों ने आर्थिक विकास की दृष्टि से पूर्व मध्यकाल को दो भागों में विभाजित किया है। प्रथम भाग 650 से 1000 ईस्वी में व्यापार वाणिज्य का पतन हुआ। रोम साम्राज्य का इस समय तक पतन हो चुका था। इस कारण पश्चिमी देशों के साथ भारत का व्यापार बंद हो गया। इस्लाम के उदय के कारण भी भारत के स्थल मार्ग से होने वाला व्यापार प्रभावित हुआ। इसी कारण इस काल में हमें स्वर्ण मुद्रा तथा मुहरों का अभाव देखने को मिलता है। स्वर्ण मुद्राओं का प्रचलन बंद हो गया तथा चांदी एवं तांबे की मुद्राएँ भी बहुत कम डलवाई गई। नगरों के पतन के कारण व्यापारी का गाँवों की ओर उन्मुख हुए, किंतु इस काल के दूसरे भाग जो 1000 से 1200 ईस्वी का है, में व्यापार वाणिज्य की स्थिति में सुधार हुआ। इस समय कुछ बड़े राज्यों चौहान, परमार, चंदेल आदि की स्थापना हुई तथा विकेंद्रीकरण की प्रवृत्तियों पर अंकुश लगा। इन राजवंशों के सम्राटों ने व्यापार वाणिज्य को प्रोत्साहन प्रदान किया। सिक्कों का प्रचलन पुनः प्रारंभ हो गया। मुस्लिम सत्ता स्थापित हो जाने के बाद से मुसलमान व्यापारियों तथा सौदागरों की गतिविधियाँ तेज हो गई, जिसके फलस्वरूप उत्तरी भारत में व्यापार वाणिज्य की प्रगति हुई। ग्यारहवीं शताब्दी तक आते आते भारत का पश्चिमी देशों के साथ व्यापार पुनः तेज हो गया तथा देश आर्थिक दृष्टि से समृद्ध हुआ। यही कारण है कि इस काल के सिक्के तथा मुहरें बड़ी संख्या में मिलती हैं। उत्तर भारत के समान दक्षिण भारत में चालुक्य, पल्लव, पांड्य तथा चोल राजाओं के काल में भी भारत का पाश्चात्य जगत के साथ व्यापार अत्यंत विकसित रहा। चोलों के समय में फारस के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध स्थापित हो गया। फारस की खाड़ी के पूर्वी तट पर स्थित सिर्फ़ प्रसिद्ध बंदरगाह केंद्र था, सिर्फ़, ठीक है। आबू जैद के विवरण से पता चलता है कि भारत के व्यापारी बड़ी संख्या में वहां जाते थे तथा मुसलमान व्यापारियों के साथ संपर्क स्थापित करते थे। उन्होंने यह भी लिखा है कि सिर्फ़ से व्यापारी जहाज़ लाल सागर होकर चीन नहीं जाते, अपितु जेदा से लौटकर बाहर चले जाते थे। कारण कि भारत के समुद्र में मोती तथा अंबर पाए जाते थे तथा यहाँ के पहाड़ों में रत्नों और सोने की खानें थी। दक्खन के राष्ट्रकूट शासकों ने अरब व्यापारियों के साथ मधुर संबंध बनाए रखा, क्योंकि उनसे माल खरीदने में उन्हें लाभ होता था। दक्षिण भारत में इस समय कई प्रसिद्ध बंदरगाह थे, जिससे होकर पश्चिमी देशों को जाया जाता था। इनमें खंबात, भड़ोच, सोमनाथ, कोल्लम आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। कोलम सुदूर दक्षिण में पश्चिमी तट पर बसा हुआ था। सुदूर दक्षिण तथा समुद्र पार के पश्चिमी देशों के बीच व्यापारिक गतिविधियों का यह प्रमुख केंद्र था। पश्चिमी देशों से आने वाले जहाज़ यहाँ रुकते थे। अरब जाने वाले चीनी जहाज़ों का भी यह विश्राम स्थल था। भारत से पश्चिमी देशों को जाने के लिए तीन प्रमुख व्यापारिक मार्ग थे। पहला मार्ग सिंधु नदी के मुहाने से समुद्र तट होते हुए फारस की खाड़ी में स्थित दजला फरात तक जाता था। दूसरा स्थल मार्ग था जो हिंदू कुश दर्रों से होकर बल्ख और ईरान होते हुए अंतियोक तक पहुंचता था तथा तीसरा जलमार्ग फारस तथा अरब के तटवर्ती प्रदेशों से होते हुए लाल सागर को पार कर यूनान तथा मिस्र की ओर जाता था। भारतीय व्यापारियों ने अधिकांशतः जलमार्गों का ही उपयोग किया था। इस प्रकार भारत तथा पाश्चात्य विश्व के बीच व्यापारिक संबंध प्राग ऐतिहासिक युग से प्रारंभ होकर बारहवीं सदी तक निर्बाध रूप से चलता रहा। यह अधिकांश भारत के लिए लाभकारी सिद्ध हुआ तथा उसकी समृद्धि का एक महत्वपूर्ण साधन बना। प्राग ऐतिहासिक युग के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।